पीसीएस का सपना देख रहे सभी छात्र छात्राओं के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी। साथियों, आज ही एक बहुत बड़ी अपडेट आई है जिसके बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे और आप सभी का हमारे चैनल Jeet Ki Pathshala पर एक बार फिर से स्वागत है। साथियों, जैसा कि हमने पहले चैनल पे अपने बताया रखा है कई वीडियो में कि UPPCS की तैयारी कैसे करें, पीसीएस कैसे बने, और साथ ही साथ में बहुत ही आसान तरीके से हमने उसमें समझा है कि पूरा पाठ्यक्रम क्या है, प्री मेंस और इंटरव्यू तक। तो उसके आज के अपडेट के बारे में बात करेंगे। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन टैब को सेलेक्ट कर लें, जिससे कि UPSC, UPPCS, SSC, UPSSC और ऑल गवर्नमेंट जॉब के लिए आपको सही गाइडेंस मिल सके। तो साथियों, आज बात करते हैं जो आज की हेडलाइन है, पीसीएस मुख्य परीक्षा से वैकल्पिक विषय की अनिवार्यता खत्म हुई। तो साथियों, जैसा कि आप हेडलाइन देख रहे हैं और कई न्यूज़पेपर में ये खबर छपी है, पीसीएस मुख्य परीक्षा से वैकल्पिक विषय की अनिवार्यता खत्म हुई, यानी कि जो UPPCS है, यानी उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के अंतर्गत जो एग्ज़ाम एसडीएम या अन्य प्रशासनिक सेवाओं के लिए कराया जाता है, तो उसमें 2023 में जो परीक्षा होनी है और उसमें मुख्य परीक्षा में जो एक वैकल्पिक विषय यानी ऑप्शनल सब्जेक्ट लेना होता था वो अनिवार्य था, तो वो उसकी अनिवार्यता ख़त्म कर दी है। कैबिनेट की बैठक में ये फैसला लिया गया। उसके बारे में हम डिटेल में इस वीडियो में आप लोगों के लिए बात करेंगे, समझाएंगे। और जैसा कि आप न्यूज़ में देख रहे हैं तो कई तरह की हेडलाइन के साथ पूरे ये खबर कवर की गई है। तो साथियों, बहुत ही बड़ी अपडेट है, बहुत ही खुशखबरी की बात है आप सभी के लिए, क्योंकि ये जो वैकल्पिक विषय है उसके लिए अलग से मेहनत करनी होती थी, कोई ना कोई एक विषय चुनना होता था जो अनिवार्य होता था मुख्य परीक्षा में, तो वो उसकी अनिवार्यता खत्म कर दी गई है। जैसा कि आप देख रहे हैं स्क्रीन पे पूरी न्यूज जो पूरा पॉइंट वाइज क्या क्या बताया है उसको हम इस वीडियो में एक एक पॉइंट को क्लियर करेंगे आप सभी के लिए। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिए बिना स्किप किए, और साथ ही साथ आप चाहें तो हमारे पहले वीडियो को भी देख सकते हैं। उन वीडियोस में हमने आपको बताया है कि जो UPPCS या आईएएस की तैयारी कैसे करें, किस तरह से एनसीईआरटी से लेके जो सब जो जीएस है और प्री मेंस और इंटरव्यू तक की तैयारी कैसे बिना कोचिंग के भी आप कर सकते हैं, तो उन वीडियो को भी आप देख सकते हैं। तो हम डिस्क्रिप्शन में उसके लिंक भी दे देंगे और आई बटन में भी दे देंगे। तो साथियों आगे बढ़ते हैं। तो साथियों, आज की जो अपडेट है वो है UPPCS यानी कि उत्तर प्रदेश जो प्रोविंशियल सिविल सर्विस है, यानी कि प्रशासनिक सेवा है, उसमें मुख्य परीक्षा में जो एक अनिवार्य वैकल्पिक विषय चुनना होता था सभी अभ्यर्थियों को, उसकी अनिवार्यता अब खत्म कर दी है। और ये बहुत ही शुभ संकेत है आप सभी के लिए, एक बहुत बड़ी खुशखबरी है और गोल्डन चांस है पीसीएस बनने का। तो साथियों, डिटेल में बात करते हैं। मुख्य हेडलाइन है, पीसीएस मुख्य परीक्षा से वैकल्पिक विषय की अनिवार्यता खत्म हुई, तेईस दो दो हज़ार तेईस, ये आज ही की खबर है साथियों।
साथियों, जो बदलाव हुआ है वो उसको भी देख लेते हैं। तो यूपी से जुड़े समान ज्ञान के दो प्रश्न पत्र जोड़े गए हैं और स्केलिंग को लेकर चला आ रहा विवाद भी इससे खत्म होगा। तो साथियों, काफ़ी दिनों से जो मांग चली आ रही थी और साथ ही साथ भ्रम की स्थिति बनी हुई थी, वो अब स्पष्ट हो गई है कि उत्तर प्रदेश जो सरकार है, राज्य सरकार ने सम्मिलित राज्य प्रवर अधीन सेवा पीसीएस की मुख्य परीक्षा से वैकल्पिक विषय की अनिवार्यता को समाप्त कर दिया है। साथ ही साथ इसके स्थान पर उत्तर प्रदेश से जुड़े हुए सामान्य ज्ञान के दो प्रश्न पत्र जोड़ दिए गए हैं। तो साथियों, जो वैकल्पिक विषय था अब उसकी जो है, जो हमें चॉइस करनी होती थी वो नहीं कर रहा है, तो वो स्पष्ट रूप से आप सभी के लिए क्लियर है ये। और अब देख लेते हैं मुख्य बिंदुओं पर कि क्या-क्या चीज़ें इससे रिलेटेड हुई हैं। तो मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की अध्यक्षता में बुधवार को ही कैबिनेट की बैठक में इस प्रस्ताव को मंजूरी दी गई है। और इसके लिए कार्मिक विभाग के प्रस्ताव सम्मिलित राज्य प्रवर अधीनस्थ सेवा मुख्य परीक्षा व परीक्षा योजना पाठ्यक्रम में संशोधन संबंधी प्रस्ताव को पास कर दिया गया है। तो साथियों, ये प्रस्ताव पास हो गया है। इसके बाद स्केलिंग को लेकर काफ़ी समय से चला रहा विवाद खत्म हो जाएगा। तो साथियों, काफ़ी दिनों से ये विवाद चल रहा था स्केलिंग को, जिसमें कुछ लोगों के मार्क कम हो जाते हैं, किसी के बढ़ जाते हैं। तो सम्मिलित राज्य प्रवर अधीनस्थ सेवा पीसीएस की मुख्य परीक्षा में वैकल्पिक विषय की अनिवार्यता थी। ये हम आपको पहले ही बता चुके हैं अपने चैनल पर कई वीडियो के माध्यम से कि मुख्य परीक्षा में एक विषय चुनना होता था। अब मुख्य परीक्षा में विज्ञान विषय के अभ्यर्थियों को मानविकी विषय के अभ्यर्थियों से ज़्यादा अंक मिल जाते थे। फिर स्केलिंग के नाम पर अंक घटाए बढ़ाए जाने से किसी को फायदा और किसी को नुकसान होता था। पीसीएस 2018 में स्केलिंग को लेकर काफ़ी विवाद भी उत्पन्न हुआ था कि स्केल में जो स्केलिंग होती थी उसमें काफ़ी विवाद हुआ था और स्केलिंग के चलते ही यूपी में दूसरे राज्यों के तमाम अभ्यर्थियों का चयन होने की शिकायतें भी आ रही थी और ऐसी शिकायत जायज़ भी थी, क्योंकि ज़्यादातर देखा है अन्य राज्यों में जो ये प्रशासनिक सेवा की परीक्षा होती थी उसमें उन राज्यों के अभ्यर्थियों को काफ़ी विशेष लाभ मिलता था, क्योंकि उससे संबंधित प्रश्न पत्र आता था। परंतु उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित यूपीपीसीएस की परीक्षा में उत्तर प्रदेश से संबंधित ऐसा कोई प्रश्न पत्र नहीं होता था और साथ ही साथ में वैकल्पिक विषय होते थे जो कुछ साइंस के सब्जेक्ट होते थे या आर्ट के होते थे। इस तरह से अन्य अन्य विषयों को चुनने का एक बाध्यता थी। एक विषय कोई चुनना होता था तो उसमें अन्य राज्यों के जो प्रतियोगी होते थे वो काफ़ी लाभ उनको मिल जाता था। लेकिन यूपी के जो अभ्यर्थी हैं उनको कोई विशेष लाभ नहीं मिलता था उत्तर प्रदेश से रिलेटेड कोई भी ऐसा प्रश्न पत्र नहीं आने की वजह से। इसीलिए लगातार पीसीएस मुख्य परीक्षा से वैकल्पिक विषय हटाए जाने की मांग तेज हुई और ये चर्चा चल रही थी कि 2023 में इसको हटा दिया जाएगा और वही हुआ। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने वैकल्पिक विषय हटाने संबंधी प्रस्ताव शासन को भेजा था।
जिसके बारे में कैबिनेट में चर्चा हुई और बुधवार को हुई कैबिनेट की बैठक में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की अध्यक्षता में बुधवार को हुई कैबिनेट की बैठक में जो इस प्रस्ताव को मंजूरी दी गई। तो साथियों, माननीय मुख्यमंत्री जी द्वारा इस प्रस्ताव को मंजूरी दी गई है। और फाइनली उत्तर प्रदेश पीसीएस की परीक्षा से यानी मुख्य परीक्षा से वैकल्पिक विषय की अनिवार्यता को समाप्त कर दिया गया है। तो अब आपको कोई विषय चुनने की अनिवार्यता नहीं है और इसके स्थान पर यूपी स्पेशल दो, दो प्रश्न पत्र पूछे जाएंगे। साथियों, नेक्स्ट वीडियो में हम जो जो बदलाव हुआ है उसके बारे में और साथ ही साथ में पूरा UPPCS का सिलेबस या पाठ्यक्रम के बारे में और साथ ही इन दोनों प्रश्न पत्र जो यूपी स्पेशल है उसके बारे में डिटेल में बात करेंगे, तो उस वीडियो को भी देखिए। साथियों, हम आशा करते हैं ये जानकारी, ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी और वीडियो पसंद आए तो कृपया इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल ना भूलिएगा, जिससे कि गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड महत्वपूर्ण जानकारी आपको समय से मिल सके। Thank you so much.